नमस्कार दोस्तों, computer typing class के day 7 में आपका स्वागत है। पिछली क्लास में हमने कुछ इंपॉर्टेंट कीज़ की प्रैक्टिस करना शुरू किया था, जिसमें हमने बैकस्पेस और एंटर की को प्रैक्टिस किया था। आज की क्लास में हम शिफ्ट की की प्रैक्टिस करेंगे। तो शिफ्ट बेसिकली एक मॉडिफायर की है। मॉडिफायर कीज़ हम उन्हें कहते हैं जिन्हें अगर आप दूसरी कीज़ के साथ में दबाएंगे तो ये उस की के फंक्शन को मॉडिफाई कर देगी, यानी उसके फंक्शन को चेंज कर देगी। फॉर एग्जाम्पल, कीबोर्ड में आपको ये जो पंक्चुएशन कीज़ देखने को मिल रही हैं, जैसे कॉमा है, फुल स्टॉप है, फॉरवर्ड स्लैश है, तो ये सब बेसिकली पंक्चुएशन कीज़ हैं जिन्हें आप पंक्चुएशन टाइप करने के लिए प्रेस करते हैं। लेकिन एक चीज़ आप इनमें देखेंगे कि इन कीज़ पर दो पंक्चुएशन मार्क बने हुए हैं, लेकिन अगर आप इन्हें प्रेस करेंगे तो सिर्फ नीचे की तरफ जो पंक्चुएशन मार्क बना है वो ही टाइप होगा। अगर मैं इस की को प्रेस करूंगा तो कॉमा टाइप होगा। अब अगर आपको ऊपर की तरफ बने पंक्चुएशन मार्क को टाइप करना है तो आपको इसे शिफ्ट के साथ में दबाना होगा, यानी पहले शिफ्ट प्रेस कीजिए और फिर इसे प्रेस कीजिए, तो ये की अपने सेकेंड फंक्शन पर शिफ्ट कर जाएगी। इसीलिए जो है हम शिफ्ट को शिफ्ट की बोलते हैं, क्योंकि ये इन कीज को उनके दूसरे फंक्शन में शिफ्ट करने का काम करती है। तो ऐसे ही जितनी भी कीज़ हैं जिनमें डबल पंक्चुएशन मार्क्स बने हुए हैं, उन्हें अगर आप विदाउट शिफ्ट की प्रेस करेंगे तो नीचे वाला मार्क टाइप होगा और शिफ्ट के साथ प्रेस करेंगे तो ये ऊपर वाला मार्क टाइप होगा। ऐसे ही ये जो ऊपर न्यूमेरिकल रो है, इनके भी देखिए दो फंक्शन है, इनसे नंबर भी टाइप होते हैं और सिंबल्स भी। तो इन्हें भी अगर आप बिना शिफ्ट के दबाएंगे तो नंबर टाइप होंगे और शिफ्ट के साथ में दबाएंगे तो पंक्चुएशन टाइप होंगे या सिंबल्स टाइप होंगे। तो शिफ्ट का कीबोर्ड में यही यूज है कि ये कीज को उनके दूसरे फंक्शन में बेसिकली शिफ्ट कर देती है। एक और इंपॉर्टेंट यूज है शिफ्ट का, अगर आपको कैपिटल लेटर टाइप करना है तो आपको उस लेटर को शिफ्ट के साथ में दबाना होगा। जैसे मुझे ए को कैपिटल लेटर में टाइप करना है तो मैं शिफ्ट और फिर ए दबाऊंगा। नॉर्मली आपने देखा होगा कि हम कैपिटल लेटर टाइप करने के लिए कैप्स लॉक का यूज करते हैं, बट टच टाइपिंग में हमें शिफ्ट का यूज करके कैपिटल लेटर टाइप करने की आदत डालनी होती है। तो शिफ्ट की के लिए मैं आपको कुछ प्रैक्टिस बता रहा हूं जिन्हें आपको डे 7 में प्रैक्टिस करना है। तो होम रो पोजीशन में आ जाएं। अब कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है, जैसे अगर आप ऐसी की को कैपिटल लेटर में टाइप करना चाहते हैं जो लेफ्ट हैंड की फिंगर से प्रेस होती है, तो आपने राइट हैंड की पिंकी फिंगर से शिफ्ट की प्रेस करनी है। जैसे मुझे ए को कैपिटल लेटर में लिखना है तो मैं राइट हैंड की पिंकी फिंगर से शिफ्ट प्रेस करूंगा और फिर ए दबाऊंगा।
वहीं अगर मुझे ऐसे लेटर को कैपिटल लेटर में टाइप करना है जो राइट हैंड की फिंगर से प्रेस होता होगा, तो मैं लेफ्ट हैंड की पिंकी फिंगर से शिफ्ट की प्रेस करूंगा। इसीलिए देखिए कीबोर्ड में दो शिफ्ट की दी गई है, यानी जिस लेटर को आप अपर केस में टाइप करना चाहते हैं उसके अपोजिट हैंड की पिंकी फिंगर से शिफ्ट प्रेस आपको करना है। तो शिफ्ट के लिए आपको इस तरह से प्रैक्टिस करनी है। ऑल, अक्षय, आकाश, आलिया। तो ऐसे ही आपको लेफ्ट हैंड से और वर्ड्स बनाने हैं। फर्स्ट लेटर शिफ्ट का यूज करके कैपिटल बनाएं, फिर उस वर्ड के बाकी लेटर टाइप करें और फिर कॉमा लगाएं। तो इसी तरह से जितने वर्ड्स आप बना सकते हैं उतने बनाइए, आपकी प्रैक्टिस के लिए ये बहुत अच्छा होगा। ऐसे ही लेफ्ट पिंकी फिंगर से प्रैक्टिस करने के लिए आपको राइट हैंड से वर्ड्स बनाने हैं, जैसे कायरा, काजल, जितेश, उदय। ऐसे ही और वर्ड्स बना के आप लेफ्ट शिफ्ट की से कैपिटल लेटर टाइप करने की प्रैक्टिस कर सकते हैं। दोनों शिफ्ट की दबाने की प्रैक्टिस करने से आपकी टाइपिंग स्पीड पर बहुत अधिक इंप्रूवमेंट आएगी, क्योंकि अगर आप सिर्फ एक शिफ्ट को यूज करेंगे तो ये आपकी टेक्निक को कहीं ना कहीं खराब कर देगी। नेक्स्ट, अगर आपको इन पंक्चुएशन कीज या ऊपर न्यूमेरिकल कीज के फंक्शन को शिफ्ट करना है, यानी इन पर बने अदर सिंबल को टाइप करना है, तो जिस भी सिंबल या पंक्चुएशन को आप टाइप कर रहे हैं उसके अपोजिट हैंड की पिंकी फिंगर से शिफ्ट को दबाएं। अगर इस तरह से प्रैक्टिस करेंगे तो धीरे धीरे आप शिफ्ट के साथ कैपिटल लेटर, पंक्चुएशन और बाकी सिंबल्स आसानी से टाइप करने लगेंगे। देखिए, अगर आप कोई टाइपिंग टेस्ट क्लियर करना चाहते हैं तो आपको शिफ्ट का यूज़ करके ही कैपिटल लेटर टाइप करना चाहिए, क्योंकि अगर आप इसके लिए कैप्स लॉक का यूज़ करेंगे तो आपको दो बार कैप्स लॉक दबानी होगी, एक बार अपर केस के लिए और दूसरी बार उसको लोअर केस करने के लिए। तो इससे बेसिकली आपकी स्पीड पर काफ़ी फर्क पड़ता है। बल्कि अगर आप शिफ्ट की दबाकर, यानी दोनों शिफ्ट की दबाकर कैपिटल लेटर बनाएंगे तो आपकी स्पीड फास्ट होगी। आज शिफ्ट के साथ में आपको प्रैक्टिस करनी है। इस क्लास को यहीं खत्म करते हैं। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय।